दोस्तों जो आज मार्केट ओपन हुआ था वो डाउनसाइड ओपन हुआ था अगर हम देखें तो मार्केट जो है डाउनसाइड ओपन हुआ फिर और नीचे गया लो लगाया उसके बाद उपर आया फिर नीचे गया फिर से उपर आया अभी हम बैंक निफ्टी फूचर को द लगा चुका है 938 का यह हाई लगा चुका है और हम देखें तो हमने इसमें यहां ले लिया है तो हमने यहां डाउनसाइड एंट्री लिया है मतलब यहां हाई लिया था फिर यहां पर इसने हाई लिया है तो मेरा एकस्टेशन है कि हो सकता ही नीचे जाये तो हमने इधर की तरफ एंट्री ली में तो यहां कुण देख लेते हैं देखे 37,900 की पीमें हमने यहां एंट्री लिया है और दोस्तों यह हम ओडर में जाके चैक करेंगे कि हमने कहां पर एंट्री और क्या हमारा स्टॉप लोस है कि तो यहां देखें तो हमने 300 सत्रह के भाव पर यहां एंट्री लिये ole quiet हमने और यहां ठीक है और हम अपना एक पोजिशन देख लेते हैं अभी फिलाल क्या हो रहा है तो अभी यह थोड़ी सी प्रॉफिट में शो हो रही है तो दोस्तों देखते हैं अगर यह डाउंसाइड ट्रिगर जो हुआ है नीचे अगर जाता है तो हम प्रॉफिट में जाएंगे अगर य उपर आता है तो हमें थोड़ा अच्छा का सा प्रॉफिट यहां हो सकता है बट अगर मार्केट अपसाइड हो जाती है तो हमें इस पुट में थोड़ा लॉज भी हो सकता है तो हमने यह बाई किया है और भी हमारी पोजिशन चल रही है तो रिस्क तो है थोड़ा सा पर हम हमार रिस्क ज्यादा नहीं है अगर हम देखें तो हमार रिस्क खाली 17 पॉइंट का ही है क्योंकि हमने 370 के भाव पर एंट्री लिया और 300 का हमारा यह स्टॉप लोग ले जाएगा और हमें 17-18 पॉइंट का यहां लॉस होने वाला है ठीक है अभी देखें तो यह देखिए फ तो फिलाल अभी 300 के भाव पर यह आ चुके हैं तो देखें दोस्तों फिर आते हैं तो दोस्तों देखें तो अभी यह जो हमने पुट खरीदी उसका प्राइस डाउन हो चुका है हो सकता है हमारा SL भी हिट हो सकता है क्योंकि हमारा 300 के भाव पर हमारा SL है तो अभी देखें तो हम थोड़े profit and loss में या शो हो रहा है market उपर नीचे उपर नीचे कर रहा है तो फिलाल हम अपनी buying position के आसपास ही यहां अभी है एक बाद और चार्ट देखते हैं क्या position है तो दोस्तों यहां यह green candle बनी है एक red candle के बाद तो अगर यह उपर जाता है तो हमारा stop loss भी यह hit कर सकता है अभी फिलाल हम अपनी cost पर ही trade कर रहे हैं जो price पर हमने लिया है वह हम वहीं trade कर रहे हैं ना हम profit में ना फिलाल अभी हम loss में हैं तो देखते हैं market किदर की तरफ जाता है पर दोस्तो हमने जो stop loss यहां लगाया है जरूर लगाना है हम एक्सपेक्ट नहीं करना है कि market हमारी direction में जाएगा या reverse direction में जाएगा कुछ भी हो सकता है तो हम इसा stop loss जरूर लगाना है ताकि हमें ज्यादा loss ना हो और हम अपनी capital को save कर सकें तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या होता है थोड़ा वेट करते हैं तो दोस्तों देखें market 300 जो हमारा put का price है 334 के आसपास यहां आ गया है अब यह हमारा थोड़ा profit show कर रहा है तो दोस्तों market यह दुबारा से उपर की तरफ चला गया हो हमारी क्या सा लग रहा है कि market अभी sideways हुआ थोड़ा सा और यह उपर जाने को त्यार हो सकता है हमारा stop loss यह hit कर जाए या क्या होता है पर अभी बहुत छोटा सा stop loss है तो हम अपनी position को exit नहीं करेंगे जो होगा देखा जागा अगर market reverse होता है यह हम 3 मिट का चार्ट भी देखते हैं reverse होगा तो हम फिर call में entry यहां कर लेंगे अधरवाइस हमने put में entry ली हुई है ठीक है तो देखिए green, red, green, red तो market का भी फिलाल कुछ पता नहीं चल रहा है तो जैसा भी होता है हमें पता चल जाएगा ठीक दोस्तों फिलाल हम अपनी cost पर है जो होगा देखा जाएगा दोस्तों फिर थोड़ी दिर में हम आते हैं तो दोस्तों अब हम यहां आये हैं यहां दो बच चुके हैं जो हमने सुबर मॉर्निंग में पोजिशन लिए थी वह हमारी stop loss महां हीट हो गया था अभी देखें तो 38000 के भाव पर बैंक निफ्टी फूचर ट्रेड कर रहा है और जो हमने पुट लिया था 222 के प्राइस पर यह अभी फिलाल ट्रेड कर रहा है इसका प्राइस और भी कम चला ग दोबार एक लुग लॉस हो चुका है इस्टॉप लॉस हमारे ट्रेलिंग और स्टॉप लॉस हीट हुआ था तो हमने दुबार रिएंट्री करिए इसमें तो हम चार्ट देखतें इसका तो यहां देखेंगे बैंक निफ्टी फूचर का यहां से उपर आया फिर नीचे आय अब फिर यह पीवट पॉइंट को टच करके लगबग लगब फिर से नीचे आ रहा अगर यह दोस्तों पीवट लाइन को क्रॉस करता है तो एक अच्छी कासी तेजी यहां आ सकती है तो हम वेट कर रहे हैं हम अपनी पोजिशन में अभी हैं तो दोस्तों हम वेट करंगे क वेशली हम प्रॉफिट में जाएंगे ठीक है तो अभी फिलाल अर्थेहजार चोववन पर यह ट्रेड कर रहा है तो दोस्तों हम थोड़ी देर में आये हैं तो यहां देखिए तो अर्थेहजार 119 के प्राइस पर बैंक निफ्टी फूचर पहुच चुका है यह अपसाइ प्राइस यहां बढ़ रहा है तो हम दोस्तों हमारी डारेक्शन में जा रहा है तो इसलिए हम बैठे हुए अपने ट्रेलिंग स्टॉप लोस के थूरू हम अपनी पोजिशन को ट्रेल कर रहे हैं तो आप यहां देखेंगे यह नीचे जा रहा था फिर यह अभी जश्ट प बाव पर हम लिया है ओन कोश्ट लिया है लगबग लगबग ठीक है तो यह देखिए कर दिया और 38.145 पर ही चल रहा है मार्केट फिलाल हम प्रॉपिट में थोड़े से हमने स्टॉप लोस को टेल करके ऊपर की तरफ लिया है अगर रिवर्स होता है तो हमें एडलिस ज्या कर रहा है दोस्तों अगर यह उपर की तरफ कर जाता है तो हो सकता है और भी इसमें तेजी आने की संभावना हो सकती है अगर यह रिवर्स नहीं हुआ तो क्योंकि जैस्टी पीवेट को क्रॉस कर दिया दोस्तों यहां देखिए दूसरी केंडल ग्रीन केंडल यहां बन 300 के प्राइस को यहां टच कर लिया है तो अभी हमें 800 रुप का यहां पॉपिट शो हो रहा है तो दोस्तों यह लगबल लवा यहीं ट्रेड कर रहा है 38 150 के आसपास निफ्टी बैंक को हम एक बार देख भी सकते हैं तो 38100 पर यह पोच चुका है निफ्टी बैंक इंडेक्स का यहां हम चार्ट देख लेते हैं तो आप यहां देखिए नीचे से बिल्कुल सी दिये ऊपर की तरफ ही जा रहा है अभी फ्लाल यह कर रहा हो सकता है यह उपर चला जाए या नीचे चला जाए जो भी होगा अगर हम नीचे जाएगा तो हम अपनी पोजिशन को है अभी फ्लाल तो दोस्तों अगर आपको पॉफिट हो रहा है तो अपनी पोजिशन में बने रह सकते हैं और अगर आपको लॉस हो रहा है तो जल्दी से जल्दी हो सके उसे एक्जिट कर लेना चाहिए अगर आपको लॉस होता है तो तो देखते हम कहां एक्जिट करेंग यहां देखिए candle यह बनी अभी green candle तीन मेट का चार्ट है आप यहां देख रहे हैं वह यह उपर की तरफ फिलाल इनने अब मूब दे दिया है और यह अब ऊपर ही थोड़ा सा निकलेगा ठीक है यह कि तीन सो क्रॉस कर दिया है और जो हमारा फॉपिट है थोड़ा बढ़ चुका है बैंक निफ्टी फूचर का प्राइज भी 3818 के आसपास यहां आ चुका है तो यहां बैंक निफ्टी फूचर का प्राइज भी आप यहां चार्ट देख सकते हैं वह भी धिर दिर यहां ग्रीन केंडल एक लंबी सी बन रही है पांच मेट की केंडल देखते हैं तो यहां भी आपको पीवट पॉइंट से उपर यह निकलती दिखाई दे रही है तो अभी जो 38,000 का CEE 315 के भाव पर पहुंच चुका है और जो हमारा कॉल का प्राइज है देखें दोहजार पॉपिटिया श्रू हो रहा है लगब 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 और हमें 1100 का पॉपिटिया दिखाई दे रहा है देखते हैं दोस्तों होगा तो हम जल्दी एक्जिट करेंगे दोहजार इनफ है आज के लिए हजार रुपे हो चुके हैं लॉस लेके नहीं जाना है तो दोस्तों दीखें यहां पर जो बैंक निफुरी फ्यूचर है 38,000 के आसपास यहां चुका है और 38,000 की कॉल का प्राइज हमारा 340 के आसपास पहुच चुका है तो दोस्तों यहां exit करेंगे हम ज्यादा वेट नहीं करेंगे तो हम चलते हैं और यहां modify में चलते हैं stop loss limit को market करते हैं और यहीं पर हम exit करते हैं ज्यादा वेट नहीं करेंगे इतना profit बहुत है 340 क्योंकि कभी भी रिवर्स हो सकता है या उपर जा सकता है ज्यादा वेट नहीं करना है ठीक है तो हम अपनी पोजिशन से एकजिट कर चुके हैं और यहां देखिए तो जो कॉल में हमें 2600 रुपे का यहां प्रॉफिट हुआ है इसमें थोड़ा लॉस भी था तो ओवरॉल पर हमने यहां एकजिट कर दिया है और अभी फिलाल जो 38000 CE है वो लगबग 335-330 के भाव पर टेट कर रहा है तो दोस्तों कोई नहीं हम आज प्रॉफिट में हैं जो भी होगा देखा जाएगा अभी देखते हैं कहां मार्केट जाता है तो दोस्तों हम यहां तीन मज़कर पांच मिट पर आये हैं तो अगर हम देखें तो 38000 की CE का भाव काफी नीचे आ चुका है 38000 पर इंडेक्स टेड कर रहा है और तो यहां देखिए 345 के भाव पर हाई लगा के रिवर्ट हुआ है और हमने 340 के भाव पर दोस्तों यहां एकजिट कर दिया हम ही थोड़ी किसम दोस्तों कभी होता है कि हम सही टाइम पर एकजिट करते हो सकता है कि मार्केट उपर भी चला है तो कोई बात नहीं तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो साथ आज के लिए धन्यवाद